तो स्वागत है आप सभी लोग का आज के इस वीडियो में नहीं बल्कि jhanak के एक नए लव स्टोरी के यूनिवर्स में, जहां पर jhanak ना अपने आप की प्रेम कहानी को अपने हाथों से ही लिख रही है भाई। और jhanak इसलिए ऐसा कर रही है क्योंकि अब वो बदल चुकी है। हमने आपको कहा था कि भाई एक हार ना इंसान को बदल देता है, इंसान को एक अलग लेवल पर लेकर चला जाता है, और jhanak के साथ भी ऐसा ही हुआ। और jhanak के साथ ये सब कुछ किसने किया? अनिरुद्ध ने किया। तो भुगतना किसको पड़ेगा? अनिरुद्ध को ही भुगतना पड़ेगा। अब अपनी पुरानी लव स्टोरी को तो jhanak घसीटने नहीं वाली है, और अब jhanak ने अपनी लाइफ स्टोरी को, नई लव स्टोरी को क्रिएट किया है अपने ही दम पर। और इस यूनिवर्स में ना वो रानी है तो उसका राजा होने वाला आदित्य कपूर, और उसकी जिंदगी का रंग बनने वाला या फिर यूं कहें कि विलन बनने वाला अनिरुद्ध बोस। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Times Of Media में, जहां पर मैं वेणु कुमार आपके अपने पसंदीदा शो jhanak से जुड़े एक और बड़े अपडेट को लेकर आप सभी के सामने हाजिर हूं। जहां पर बात करें jhanak की शो की ना, तो दोस्तों हमने आपसे कल कहा था कि हमारे देश का स्वतंत्रता दिवस का पर्व था, जहां पर 15 अगस्त को हम सारे भारतवासी ब्रिटिश के, ब्रिटिश के अंग्रेजों के गुलाम से, चंगुल से आजाद हुए थे, उस गुलामी के मंजर से बाहर निकले थे। लेकिन आज देखिए 16 अगस्त को, जो कि पाकिस्तान का स्वतंत्रता दिवस रहता है या किसी और भी देश का, किसी का भी वो फर्क नहीं पड़ता हमें, लेकिन आज ना दोस्तों यहां स्वतंत्रता दिवस मनाया जाएगा jhanak की आजादी का, क्योंकि jhanak यहां से आजाद हो गई है अपने ख्यालों से, अपने बंदिशों से, अपने उस दायरे से जिस दायरे में उसे बंद कर अनिरुद्ध सर जी के खिलाफ बातों को सुनकर उनकी गुलामी करके उनके आदेशों का पालन करना होता था। निकल गई है jhanak भाई। jhanak ने ना उस कांच को तोड़ दिया है और बोला है कि भाई ये सारे कांच समेटो और इसको लेकर यहाँ निकल जाओ। और jhanak ने अनिरुद्ध को ऐसा वाकई बोला, ये सब कुछ मैं खुद से क्रिएट नहीं कर रहा हूं दोस्तों, मैं आप लोग को बताऊं कि jhanak ने अनिरुद्ध को आज खुद से ये बोला है कि मैं अब आपकी कुछ लगती नहीं हूं, आप मेरे ऊपर आके कुछ रौब नहीं झाड़े, आप यहां से चले जाइए, आपका इस कमरे में आना बनता ही नहीं है, आपका और मेरा क्या रिश्ता है जो आप आकर यहां मुझसे बात कर रहे हैं। और ये सारी बातें ना दोस्तों jhanak ने अकेले में नहीं बोली, आदित्य कपूर के सामने बोला jhanak ने। अब आदित्य कपूर सामने आने के बाद jhanak को डेयरिंग आई है, ये भी बात नहीं है। आदित्य कपूर जब नहीं थे तब भी jhanak ने अनिरुद्ध से इसी टोन में कस कर बातें की थी, और कहीं ना कहीं jhanak ने जो बातें की थी ना, उसके बाद बेचारे अनिरुद्ध भाई साहब का मुंह देखना था भाई, और बंदर लाल लंगूर के जैसा जैसा मुंह जाता ना वैसा हो गया था। और अनिरुद्ध को ये बात समझ आती है कि भाई अब ना jhanak उसके बस से निकल रही है, लेकिन मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूं क्योंकि भाई तुम करने के लायक हो नहीं। क्यों नहीं हो? क्योंकि तुम अर्शी के चमचे हो भाई। पहले ना जो अपने गले में पट्टा बांधा हुआ ना उसे तोड़ो, कहीं भी जाओ, किसी सिंग विंग में फंसाओ, किसी में फंसाओ, तोड़ो, उसे तोड़ने के बाद आजाद हो जाओ। और भाई उसके फेंके हुए पेडिग्री को खाना, बिस्किट को खाना बंद कर दो। आ जाओ अपने स्वतंत्रता की जिंदगी में आओ, jhanak के साथ अपनी जिंदगी में आकर दो पल के सुकून की एक रोटी खा लो, तो तुम्हें ना पेट भी भरेगा और दिल का स्वाद भी आएगा और जिंदगी भी खूबसूरत होगी। लेकिन तुम ठहरे उसी पेडिग्री, उसी चाटने वाले बिस्किट को खाने वाले जो तुम्हें अर्शी फेंक के खिला रही है। बेशक ही अनिरुद्ध को थोड़ा सा वक्त लगेगा, लेकिन उसे समझ में आएगा कि वो ना बन गया कुत्ता बना हुआ है अर्शी का। लेकिन दोस्तों कहानी यहाँ नहीं बल्कि कहानी एक नए सिरे पर जाने वाली है, जहां से jhanak और आदित्य की लव स्टोरी शुरू होने वाली है। तो आप सभी का स्वागत है उस यूनिवर्स में जहां पर jhanak और आदित्य अपने प्यार के परियों की तरह ऊपर उड़ने लगेंगे, जहां पर हमें प्यार का परा नजर आएगा आदित्य कपूर और प्यार की परी नजर आएगी हमारी jhanak. लेकिन इस कहानी में एक और बगुला भी होगा भाई। ये जो बगुला होगा ना, ये चोंच मारकर दोनों को अलग करने की कोशिश करेगा, वो अनिरुद्ध। और वैसे अनिरुद्ध ने करना नहीं बल्कि करना शुरू कर दिया है भाई। आज अनिरुद्ध jhanak और आदित्य की जिंदगी में आता है, उसके कमरे में आता है और वहां पे वो आदित्य से बहस करता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, मैं तुमसे पूछ सकता हूं। तो तब jhanak बोलती है नहीं आप नहीं पूछ सकते, आप यहाँ क्या कर रहे हैं वो पूछ सकते हैं। भाई बोलता है कि ना पल में सब कुछ बदल गया भाई, पाकिस्तान का बाद इमोशन बदल, जज्बात बदल गया, सब पलट गया सब कुछ, jhanak के लिए पलट गया सब कुछ। अनिरुद्ध तुम भी अपना पलटा लो, अब तुम अपना क्या पलटाओगे, तुम्हारे ऊपर किस्मत पलटाओगे, अपना रोंदू वाला चेहरा पलटाओगे, या अपने आप को पलटा के चुपचाप कमरे से बाहर निकल जाओगे, ये तुम्हारे ऊपर है, तुम्हारी चॉइस है। लेकिन पलट लो भाई, पलट लो, पलट लो, पलट लो, कल्टी लो यहाँ से। और कहीं ना कहीं भाई अनिरुद्ध को ना jhanak ने ये बात साबित किया कि वो उससे प्यार भी करती है, क्योंकि भाई देखो किसी से भी नाराजगी जाहिर तभी करते हैं ना जब जब उनके ऊपर हमारा हक हो। सड़क में चलते हुए इंसान के इधर आबे दो थप्पड़ मार दिया तो नहीं करेंगे ना भाई हम लोग, कहीं ना कहीं हम उन्हीं के ऊपर नाराजगी जताएंगे जिनसे हमारा रिश्ता होगा। अब jhanak का अनिरुद्ध के ऊपर हक तो है, अनिरुद्ध भले ही अपना हक खो चुका है क्योंकि वो jhanak को जाकर उसके करियर पर फुल स्टॉप लगा के उसे हारने के लिए उससे भीख मांग रहा था, लेकिन jhanak आज भी अनिरुद्ध से प्यार करती है, लेकिन वो इस प्यार को अब आगे नहीं बढ़ाना चाहती है, क्योंकि भाई वो जिस नाव में सवार है वो तो किसी और नाव पर सहारा ढूंढ रहा है, या फिर यूं कहें कि भाई एक पैर यहां पर रखा हुआ दूसरा पैर वहां रखा हुआ है, लेकिन वो चाहता है कि जब जो नाव उसके करीब आएगी उस नाव में वो डूब जाएगा। वाह भाई वाह, अनिरुद्ध के लिए तालियां। अनिरुद्ध डूबना भी नहीं चाहता है और दोनों नावों को बनाकर भी रखना चाहता है। ये कैसे पॉसिबल होगा भाई साहब? बेशक ही अनिरुद्ध पॉसिबल भी कर सकता है भाई। अनिरुद्ध क्या है ना भाई, अल्ट्रा लीजेंड है, वो कुछ भी कर सकता है, प्रो लीजेंड है, उसके साथ कुछ भी हो सकता है, क्योंकि वो अर्शी जैसी लड़की को लेकर कैलिबर करके उसके सारे नखरों को झेल के jhanak से मिल भी ले रहा है और अर्शी को जिता भी दे रहा है, jhanak की नजरों में महान भी बन जा रहा है। अनिरुद्ध ट्रू लीजेंड है। और कहीं ना कहीं दोस्तों ये जो लीजेंड ये, ये जो भी प्रोशिप वगैरह दिखा रहे हैं ना, ये चंद लम्हों का होने वाला है, क्योंकि जल्द ही अनिरुद्ध के सामने एक नई jhanak आने वाली है जो आदित्य के साथ अपने रिश्ते को आगे बढ़ाने वाली है। और होने क्या वाला है, आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई मैं इतने से लव स्टोरी बोल रहा हूँ, भाई हुआ क्या ऐसा है जिसे मैं लव स्टोरी बोल रहा हूँ? तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, अपकमिंग के में ये देखने को मिला कि अब jhanak और अनिरुद्ध के बीच में टेंस वाला माहौल चल रहा है, पार्टी का माहौल है जहां पर jhanak आदित्य कपूर के साथ गाना गा रही है। भाई आदित्य कपूर भी गाना गा रहे हैं, हमारी jhanak को बुलाया, दोनों ने इनवाइट किया और दोनों एक दूसरे के नजरों में आंखें भी डाल रहे हैं, लेकिन jhanak ना तिरछी नजरों से मस्त नजरों से देख रही है भाई वो किसे? हमारे वन एंड ओनली अनिरुद्ध भाई साहब को, जिस सर जी को प्यार का रा नहीं पता, प्यार का पा नहीं पता, या का ऑप्शन देखकर वो दो लोगों के बीच में है, अर्शी या jhanak, अर्शी या jhanak, अर्शी या jhanak, इस या के बारे में ही इसको पता है, इसीलिए ना वो प्यार के बारे में जान पाया ना रा के बारे में जान पाया, इसीलिए बेचारा प्यार के बारे में नहीं जान पाया। लेकिन रही बात अब यहाँ से jhanak ना अनिरुद्ध सर के बारे में गाना गा रही है, उन्हें डेडिकेट कर रही है, लेकिन अनिरुद्ध को क्या लग रहा, तुम बदल गई हो jhanak, तुम बदल गई हो, टेढ़ी नज़रों से देख के, हाँ भाई आप jhanak मस्त नज़रों से देख रही है, हमारा अनिरुद्ध टेढ़ी नज़रों से देख रहा है, नज़रें वाला कहाँ से टकराएंगी भाई, नज़रों का भी तो कोई तो एक दिशा होनी चाहिए, टकराने के लिए कुछ तो होना चाहिए। अब इसकी नज़र यहाँ, इसकी नज़र यहाँ, कहाँ से टकराएंगी? सारी फालतू की बातें मैं भी कर रहा हूँ, फालतू का काम इन लोग भी कर रहे हैं कहीं ना कहीं। लेकिन एक बात तो भाई शत प्रतिशत सच है ना कि jhanak कभी भी अनिरुद्ध को नहीं भुला सकती है। ये बात मैं सीरियस वाली कर रहा हूँ, फालतू बातें बंद करते हैं, ये बातें सीरियस है। jhanak अनिरुद्ध को कभी नहीं भुला सकती है, वो अनिरुद्ध से ही जिंदगी भर प्यार करते रहेगी। अब अनिरुद्ध का कॉल है कि वो jhanak को समझ सकता है या नहीं समझ सकता। और मैं बात दोस्तों, जिस तरीके से मैंने शत प्रतिशत बताया कि jhanak अनिरुद्ध से प्यार करती है, मैं दो सौ प्रतिशत, शत प्रतिशत, दो शत प्रतिशत बता रहा हूं कि अनिरुद्ध कभी jhanak को नहीं समझ पाएगा। ये भी अटल सत्य है भाई, ये लिखवा लो स्वर्णाक्षरों में, कहीं पे भी सीमेंट में गुदवा लो भाई, ये नहीं बदलने वाला, अनिरुद्ध नहीं बदलने वाला। अनिरुद्ध को बदलने के लिए ना उसे ठोकना पड़ेगा, हीरा बनाना पड़ेगा। अभी वो कोयला है काला सा, और हीरा तो jhanak ऑलरेडी बनी हुई है, जो ठोकर खा कर कर भी अपनी चमक को सभी के बीच में बिखेर रही है। और कहीं ना कहीं दोस्तों ये थी jhanak के और आदित्य की नई लव स्टोरी की दास्तां की जो आगाज हो गया, शुरू हो गया। इस लव स्टोरी में आप jhanak और आदित्य के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं या jhanak को वहां से पीछे खींचकर अनिरुद्ध के साथ फिट करके तुम यहां से लव स्टोरी आगे बढ़ो, ऐसा करना चाहते हैं? कमेंट के जरिए आप अपना सुझाव जरूर बताइएगा। ये थी दोस्तों आपके पसंदीदा शो jhanak जुड़ी एक और बड़ी अपडेट। मैं उम्मीद करूंगा आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी। यदि वीडियो अच्छी लगे तो बेशक वीडियो को लाइक करें, शेयर करो, सब्सक्राइब करो दोस्तों आपके अपने ही YouTube channel Times Of Media को, ताकि आप अपने पसंदीदा शो jhanak से जुड़े सारे अपडेट को सबसे पहले पा सके। मैं वेणु कुमार जल्दी मिलूंगा आपके साथ एक और नए अपडेट में, जो कि आपके ही पसंदीदा शो jhanak से जुड़ा होगा। देखते रहें Times of Media. Bye bye, take care.